news 24 में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Rajat Jai Tripathi. Odisha में लोकसभा चुनाव की तारीखों का भी ऐलान हुआ है, साथ साथ विधानसभा चुनाव भी होंगे। लेकिन राज्य में बीजेपी और Naveen Patnaik की बीजेडी के बीच सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत नहीं हो पा रही है। दरअसल सियासी गलियारों में तमाम चर्चा थी कि बीजेपी और बीजेडी के बीच सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत चल रही है, दोनों पार्टियों के बीच गठबंधन की चर्चा चल रही है। दरअसल बीजेडी ने कभी भी खुल करके केंद्र की मोदी सरकार का ही और न ही भारतीय जनता पार्टी का कभी खुल करके विरोध किया है। Naveen Patnaik लगातार कई मुद्दों पर उन्होंने केंद्र की मोदी सरकार को संसद में भी समर्थन दिया है। ऐसे में यह चर्चा हो रही थी कि इस बार जब Odisha में लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव भी हो रहे हैं तो क्या बीजेपी और बीजेडी के बीच गठबंधन होगा। और यह माना जा रहा है कि बीजेपी और बीजेडी के कई सीनियर नेता लगातार इस मुद्दे पर बैठक भी कर रहे हैं, लेकिन सीट शेयरिंग को लेकर के बातचीत नहीं बन पा रही है। दशकों पहले इन दोनों पार्टियों का गठबंधन हुआ करता था और अब एक बार फिर से यह संभावना जताई गई कि बीजेडी और बीजेपी राज्य में मिलकर के गठबंधन कर सकते हैं और अगर ऐसा होता तो निश्चित तौर पर लोकसभा के साथ विधानसभा के जो नतीजे होते वो इस गठबंधन के पक्ष में जा सकते थे। लेकिन अब अगर बीजेडी के साथ बीजेपी का गठबंधन नहीं बन पाता है तो बीजेपी के लिए बेहद जो है झटका माना जा सकता है, क्योंकि बीजेपी को बीजेडी के सहारे ज्यादा लोकसभा के साथ साथ विधानसभा में भी राज्य में भी सरकार बनाने में मदद मिलती, क्योंकि बीजेडी लगातार लंबे समय से Odisha में उसका वर्चस्व है और लगातार Naveen Patnaik मुख्यमंत्री बने हुए हैं। ऐसे में जिस तरह से कई राज्यों में जो बड़ी पार्टियां हैं बीजेपी उनके साथ गठबंधन करके सरकार बनाती है, ऐसे में Odisha में भी बीजेपी संभावनाएं तलाश रही थी कि Naveen Patnaik के साथ जाएगी और विधानसभा भी चुनाव लड़ेगी, लोकसभा भी चुनाव लड़ेगी और अगर ऐसा होता है तो राज्य के सरकार का वह हिस्सा बन सकती है। लेकिन अब दोनों पार्टियों के बीच फिलहाल जो सीट बंटवारा है वो फंसता हुआ नजर आ रहा है और अब तो तारीखों का ऐलान हो चुका है तो जल्द ही वोटिंग भी होगी, लेकिन उससे पहले सीटों का बंटवारा ना हो पाना बीजेपी के लिए टेंशन वाली बात हो गई है। बीजेपी 147 में से 57 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है, जबकि 21 लोकसभा सीटों में से 13 से 14 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। अगर ऐसा होता है तो बीजेडी के पास विधानसभा में 90 सीटें बचेंगी और लोकसभा की सिर्फ 6 या 7 सीटें। इसी बात को लेकर गठबंधन नहीं हो पा रहा है। बीजेपी और बीजेडी के बीच बड़ा भाई बनने को लेकर तकरार जारी है। मौजूदा समय में Odisha में बीजेपी के केवल 23 विधायक हैं, बीजेडी के 112 विधायक हैं। लोकसभा में बीजेडी के 12 और बीजेपी के 8 सांसद हैं। बताया जा रहा है कि बीजेडी ने बीजेपी के प्रस्ताव को खारिज कर दिया है। दूसरी तरफ भाजपा की ओडिशा यूनिट भी चाहती है कि वह राज्य में अकेले ही चुनाव लड़े। बीते चुनाव में बढ़ते वोट शेयर को लेकर बीजेपी आश्वस्त है। दरअसल PM Modi की लोकप्रियता की वजह से पिछले 10 सालों में भाजपा का वोट फीसदी बढ़ा है। भाजपा को उम्मीद है कि वह विधानसभा के चुनाव में 60 के करीब और लोकसभा में 14 से 15 सीटें जीत सकती है। अब दोनों पार्टियों के बीच गठबंधन का कुल मामला शीर्ष नेतृत्व के ही हाथों में है।
ओडिशा सरकार में नंबर 2 माने जाने वाले वीके पांडियन का कहना है कि राज्य में सरकार बनाने के लिए बीजेडी को भाजपा की जरूरत नहीं है, वहीं केंद्र में सरकार बनाने के लिए भाजपा को बीजेडी की जरूरत नहीं है। हमारी और भाजपा की दोस्ती राजनीति से ऊपर की है। आपको बता दें कि ओडिशा में 13 मई के बाद चुनाव होने हैं। ऐसे में भी दोनों पार्टियों के बीच सहमति बनाने के लिए पर्याप्त समय है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।